रुक्मनी मंदिर रुक्मनी मंदिर पुझरात में द्वारका के पास इस्थित है यहां द्वारका से लगभग दो किलोमेटर की दूरी पर इस्थित है लोगों को हैरानी होती है कि देवी रुक्मनी का ऐसा अद्भुत मंदिर द्वारका से दूर क्यों है रुख्मणी भगवान कृष्न की पसंदीधाराने थी, और उंहें माता लक्ष्मी का आवतार माना जाताँ है रुख्मणी मंदिर द्वारका से दूर्क्यो इस्थित है, जहां भगवान कृष्न का विशाल मंदिर है, इसका कारण इस प्रकार है ऐसा कहा जाता है कि एक बार भगवान कृष्ण और रुक्मनी ने रिशी दुर्वासा को अपने घर खाने के लिए आमंत्रत किया था रिशी दुर्वासा ने एक शर्थ रखी थी कि वह खाने के लिए तभी आएंगे जब भगवान कृष्ण और रुख्मणी स्वय वोग रत खीचेंगे जिस पर रिशी बैठे हो रत यात्रा के दोरान रुख्मणी को प्यास लग रही थी उनकी प्यास पुझाने के लिए भवान कृष्ण ने अपने पैर के अंगुठे से जमीन को दबाया जब गंगाजी का जल निकला तो रुख्मणी ने दिशी दुर्वासा को पहले जल दिये बिना ही जल पी लिया यह देखकर दिशी दुर्वासा क्रोधित हो दये और उन्होंने रुख्मणी को शाब दे दिया कि वह अपने पती से दूर रहेंगी इसलिए रुख्मणी मंदिर द्वार का धीश मंदिर से दूर सित है यदि आप किसी मंदिर पर ऐसी जटिल नकाशी देखना चाहते हैं जो आपको विस्मित कर दे तो कृपया द्वार का जाए और द्वार का धीश मंदिर और रुख्मणी मंदिर दोनों देखे अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो रिपया लाइक बटन पर क्लिक करे चैनल को सब्स्प्राइब करे और इस वीडियो को अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेर करे हमारी चैनल से अपडेट पाने के लिए रिपया बेल आइकन पर क्लिक करे शुक्रिया